शिव जी की है कहानी जो ध्यान से सुनेंगे खुश वो सदा रहेंगे होगी न कोई हानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी हर हर महादेव आएए भक्तों शिव जी की कहानी सुनते हैं श्रधा पुर्वक सुनते हैं तो आएए सुनते हैं शिव जी की कहानी त्रिकाल दर्शि भोले ओंकार स्वामी भोले कैलाश पती भोले ओंकार स्वामी भोले है सोमनात भोले है दीनानात भोले है भूतनात भोले है रुत्रनात भोले साक्षी है सारे सेस्टी, शिव भोले की है चलती, शिर्स्टी पे हो कमरानी शिव जी की है कहानी तो आए किस तरह से भोले नाथ है, संकट को हरते हैं, और कणकण में व्यापक हैं, आए सुनते हैं महकाल संकट हारी, शिव जी है डमरुधारी, है भोले त्रशुल धारी, शंकर है चंद्रधारी, रामेश्वर नामाथ है का शी भिधाम उनका, कैलाष धाम उनका, ये बात है हकिकत, कैलाष का ये परवत, शिव की है राजदानी शिव जी की है कहानी ओम नमस्षिवाए महादेव की लीला किसी को नहीं समझ में आने वाली इनके लीला अनेकों हैं अनेकों हैं हर हर महादेव कैसी है उनकी लीला कैसी है उनकी नहीमा इस भेद को अभी तक कोई समझ न पाया जगदंबे माने जाने कैसी तफस्या की थी बदले में जिसके उनको ऐसी खुशी मिली थी हर एक जनम में गोरा ने शिव का साथ पाया शिव की बनी पटरानी शिव जी की है कहानी हर हर महादेव महादेव भोले नाथ महायोगी है उनके जब तब की देवगण भी प्रशंचा करते हैं कैसे? अपनी ही धुन में शिव जी रहते सदा मगन है माम देव है शिव भोले श्री कंठ नागर जुन है हट योगी है महादेव जाने ये दुनिया सारे शिव की कठिन तपस्या सब देव गणों ने देखी महादेव है तपेश्वर महादेव है योगेश्वर वो है तपस रिध्यानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी करती थी और हर जनम में उन्होंने शिव को पती की रूप में पाने की कामना थी भोले का रूप ऐसा गौरा के मन को भाया भोले की छब को गौरा ने नैनों में बसाया बन बैठी पारवती जी फिर गौरा जी की दुलहन करने लगी वोनिस दिन डमरू धारी का पूजन डम डम बजाओ डमरू मन पर रहा न काबू जो मूठी मा भावानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी और भक्तों मा पारवती और शिव की जोड़ी अनूठी है बहुत ही अनूठी है उसका वरणन किया ही नहीं जा सकता केदारनाथ की वो करती है सेवादारी जाती है त्रिपुरारी पे गौरावारी वारी शिव और शिवा की जोड़ी जब देखते है देवगन कर जोड़ कर है करते दोनों ही का अविनंदन नंदी है उनका वाहन करते हैं जिस पे भ्रामन शिव शंभु और शिवानी शिव जी की है कहानी ओम नमस्षिवाय भक्तों शिव जी के विवाह का प्रसंग भी अनुखा है धोले नात दुला बने हैं और उसे देखकर सब लोग अचम भी थैं दुला बना के शिव को सब उनके साथ निकले ओत और पिशाच दोनों ढोलक बजा के नाचे बारात ये अनुखी जब के नगर में पहुँची बोले नगर के वासे बारात खूब आई नंदी पे चड़के भोले जाते हैं होले होले शादी जो है रचानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी भक्तों एक बार बोलिये हर हर महादेव जिनें भोले भंडारी से प्रेम है वो अपने हिर्दै से भोले नाथ में आस्था रखते हैं और सुने आगे जो शिव के है श्रत धालो देखो तो उनकी आस्था भोले को रिजाने को देखो ये करते हैं क्या सावन के माहों में ये घर से निकलते पैदल कंगा नहां के फिर ये लाते वहां से हैं जल कांधे पे लेके कावड कहते हुए सब हर हर कंगा का लाते पानी शिव जी की है कहानी शिव जी की है कहानी और भक्तों भग्वान शिव का त्यारा सवारी है नंदी और वो नंदी बहादेव के हर आज्या का पालन करता है शिव भोले का ये नंदी कैसा है आज्या कारी स्वामे की आज्या पाके कर लेता है तैयारी भोले का जब क्यों डमरू बजता है भक्तों डम डम नंदी गले की घंती भी करती है तब छम छम नंदी की चाल देखी तो गोरा जी यू बोली क्या चाल है मस्तानी शिव जी की है कहानी ओ नमस्षिवाए भक्तों शिव जी महाराज का सिमरन एवं पूजन बढाई फल्दाई है कभी भी अकाल मिर्तियों हो ही नहीं सकती महादेव जी का पूजन भक्तों है लाभकारी महादेव जी का सिमरन सुखदाई है गुणकारी मृतियों आकाल उसको आती नहीं है भक्तों संकट की बदली उस पे छाती नहीं है भक्तों शिव का करे वो पूजन निश दिन करे वो सिमरन आयू हो गर बढ़ानी शिव जी की है कहानी और भक्तों शिव जी जितने भोले हैं उनका रोद्र रूप भी वैसा ही है उनका शिव का क्रोध बड़ा ही भैंकर है इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए रखिये गाध्यान इसका शिव को न क्रोध आए ए भक्तों भूल ऐसी कोई भी कर न पाए क्रोधित जो होते शंकर सब कापते तब थर थर लगता प्रले आ पहुचा सब मांगते हैं डर कर कापे गगन और धरती कांडव करे जब शिव जी थर राय सारे प्राणी शिव जी की है कहानी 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 ओम नमस्शिवाय भक्तूं भोले नात के अनेक रूप है वो जन्म और मृत्यू के अधिकारी है वो चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं महाकाल है महादेव ये दुनिया जानती है होले के हाथ में ही हम सब की जिन्दगी है जीवन और मृत्य पर है अधिकार उनका भक्तों पढ़ लेना शाश्त्रों में लिखी है बात लोगों हाथों में है शंकर के यानी के भी मेश्वर के हम सब की जिन्दगानी शिव जी की है कहानी महादेव बहुत भोले हैं एक बार तो भस्मा सुर को उन्होंने वो वर्दान गिया कि जिसके सर पर हाथ रखे वो राक हो जाए और आए सुनते हैं आगे क्या हुआ भस्मा ने की तपस्या वर्दान शिव से पाया कर जिसके माथे रखो उसका करू सफाया शिव बोले जिसके सर पे जा हाथ तू रखेगा ऐ भस मसूर वो प्राणी जल करके राख होगा बरदान जब ये पाया भस मसूर जूम उठा बन बैठा अभिमानी शिव जी की है कहानी और भक्तों वो नादान भस मसूर वरदान मिलते ही सूचा कि क्यों न मैं शिव जी के ही सर पर हाथ रख दूँ ये भस मो हो जाएं और देखे क्या होता भस मा ने सोचा जग को लीला न क्यों दिखा दू रख करके हाथ सर पर भोले ही को जला दू ये सोच करके मन में भस मा लगा अकडने वो दोड़ा दोड़ा भागा महादेव को पकडने महादेव जी की लीला भोले कि ये है महिमा उस मुर्ख ने न जानी शिव जी की है कहानी ओम नमस्षिवाय भक्तों भस्मा सुर के इस नादानी पर उसका अंत कैसा होता है ये जरा सुने ध्यान से सुने रूप धर के मोहिनी का विश्णु जी वहां आये दिखलाओ नित्य मुझको भस्मा से विश्णु बोले एक हाथ हो कमर पर और दूसरा हो सर पर पच्चताया भस्मा अपने ही सर पे हाथ रखकर रखते ही हाथ सर पर कुवा खत्म भस्मा जल कर कुई खत्म ये कहानी शिव जी की है कहानी भूले की है कहानी